कार्तिक मास माहत्म्य कथा, अध्याय दो, भगवान श्री कृष्ण आगे बोले, ये प्रिये, जब गुन्वती को राक्षस द्वारा अपने पती एवं पिता के मारे जाने का समाचार मिला तो वो विलाप करने लगी, हाँ नात, हाँ पिता, मुझको त्याग कर तुम कहां च कौन करेगा, मैं कुछ भी नहीं कर सकती, मुझ विध्वा की कौन रक्षा करेगा, मैं कहां जाऊं, मेरे पास तो अब कोई ठिकाना भी नहीं रहा, इस प्रकार विलाप करते हुए गुन्वती चक्कर खाकर धर्ती पर गिरपड़ी और बेहोश हो गई, बहुत देर बाद जब उसे होश आया, तो वह पहले की ही भाती करुन विलाप करते हुए शोक सागर में दूब गई, कुछ समय के पश्चात जब वह संभली तो उसे ध्यान आया कि पिता और पती की मृत्यू के बाद मुझे उनकी क्रिया करनी चाहिए, जिससे उनकी गती हो सके, इसलिए उस प्राप्त धन से उसने अपने पिता एवं पती का श्राधा आदी कर्म किया, तत पश्चात वो उसी नगर में रहते हुए आठों पहर भगवान विश्नू की भक्ती करने लगी, उसने मृत्यू पर्यंत तक नियम पूर्वक सभी एकादशियों का व्रत और कार्तिक महीने म उपवास एवं व्रत किये, ये प्रिये, एकादशी और कार्तिक व्रत मुझे बहुत ही प्रिय हैं, इनसे मुक्ती, भुक्ती, पोत्र तथा संपत्ती प्राप्त होती है, कार्तिक मास में जब तुला राशी पर सूर्य आता है, तब ब्रहम मुहूर्थ में उठकर स्नान करन ववरत व उपवास करने वाले मनुष्य मुझे बहुत प्रिय हैं, क्योंकि यदि उन्होंने पापवी किये हों तो भी स्नान ववरत के प्रभाव से उन्हें मोक्ष प्राप्त हो जाता है, कार्तिक में स्नान, जागरन, दीपदान, तथा तुलसी के पौधे की रक्षा करने वाले मनुष्य साक्षात भगवान विश्नु के समान है, कार्तिक मास में मंदिर में जाडू लगाने वाले, स्वस्तिक बनाने वाले तथा, भगवान विश्नु की पूजा करने वाले मनुष्य जन्मरन के चक्कर से छुटकारा पा जाते हैं, ये सुनकर गुन्वती भी प प्रकार गंगा स्नान के लिए चली गई। गंगा तक तो वो पहुंच गई। परंतु शीत के कारण वो बुरी तरह से काम प्रही थी। इस कारण वो शिथिल हो गई तब मेरे भगवान विश्नुपदू तुसे मेरे धाम में ले आये। तद पश्चात ब्रह्मा आदी देव शर्मा थे तो इस समय सत्राजित हैं। पूर्व जन्म में चंद शर्मा जो तुम्हारा पती था, वो डाकू है। और हे देवी, तू ही वो गुनवती है। कार्तिक वरत के प्रभाव के कारण ही तू मेरी अर्धानगिनी हुई है। पूर्व जन्म में तुमने मेरे मंदिर के द्वार पर तुलसी का पौधा लगाया था। इस समय वल तेरे महलों के आंगन में कल्पुरिक्ष के रूप में विद्यमान है। उस जन्म में जो तुमने दीपदान किया था। उसी कारण तुम्हारी देहितनी सुन्दर है और तुम्हारे घर में साक्षात लक्षमी का वास है। छूनकी तुमने पूर्वजन में अपने सभी व्रतों का फल पतिस्वरुप विश्नु को अर्पित किया था। उसी के प्रभाव से इस जन्म में तुम मेरी प्रिय पत्नी हुई हो। पूर्वजन में तुमने नियम पूर्वक जो कार्तिक मास का व्रत किया था। उसी के कारण मेरा और तुम्हारा कभी वियोग नहीं होगा। इस प्रकार कार्तिक मास में वृत आदी करने वाले मनुष्य मुझे तुम्हारे समान प्रिया है। दूसरे जब तप यग्य दान आदी करने से प्राप्त फल कार्तिक मास में किये गए व्रत के फल से बहुत थोड़ा होता है। अर्थात कार्तिक मास के व्रतों का सोलहवा भाग भी नहीं होता है। इस प्रकार सत्यभामा भगवान श्रीकृष्ण के मुख से अपने पूर्वजन के पुन्य का प्रभाव सुनकर बहुत प्रसन हुई। अगर आप लोगों को ये कहानी अच्छी लगे तो प्लीज कमेंट करें लाइक करें शेयर करें। सब्सक्राइब करें अगर ना अच्छा लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं।